एक ऐसा वाटर फाल है जिसका पानी नीचे नहीं बलकि उपर की ओर जाता है यानि कि यहाँ पर न्यूटन का कोई भी नियम काम नहीं करता और एक ऐसी पक्षी जो अपना घोसला इतना चुन्दर बनाती है कि रात में जूबनी की तरह चमकते हुए नजराते हैं एक ऐसा आईलेंड है जहाँ पर क्यों सापो का राज चलता है यानि कि उस आईलेंड पर मनुस को जाने की कोई इजाज़त नहीं है तो ऐसे ही जनकारी के लिए वीडियो का लाज तक जुरू देखिएगा गैस गलती से अगर कोई साप अचानक सामने आता है तो आदमी के हाथ गुरू कापने लगते हैं लेकिन सोचो अगर आपको कोह दिया जाए ऐसे जगा जाने के लिए जहां कि उस साप का ही बस्ती हो और वहाँ सापो का राज चलता है एक ऐसा आईलेंड है जो कि उस सापो स को जाने के लिए कोई इजाजत नहीं है इस मेज को बखिए और फ समूंद्री जीव में खास बात यह है कि अभिए अपना भोजम परकास इसल सक किरिया दो वर्रॉचा बनाता है है, यानि कि जैसे प्रकास प्रकास अपना भोजम बनाते हैं वो ऐसे ही यह जीव बनाता है गाइज इस जहरने को देखिए जहरने ने निउटन के इनियम को वाट लगा दिया है इस जहरने का पाणी नीचे नहीं उपर जाता है और यह वाटर फाल महराष्ट के नाने घाट में इस्तित है इसका पाणी नीचे गिरने क बजाए उपर गी और जाता है और बिगानिकों का मनना है कि यहां पर हावात्य चलने के वजह से ऐसा होता है गाईज इस इमेज को देखिए यह एक सब्जी है जो काचा भी खाया जा सकता है जैसे प्याज के सलाथ काटा जाता है वो ऐसे भी इसको भी काटकर खाया जा सकता ह लेकिन इसका कीमत मार्केट में 80,000 रुपे केजी है इसका महांगा होने का कारण यह है कि इस सबजी से बीयर बनाई जाती है इसलिए सबजी महांगा है और इस सबजी का नाम हौप सूठ है गाइज बाया पक्षी दुनिया भर में अपने खुबसूरत गुशले बनाने के लिए जाना जाता है और यह पक्षी पेर के एक डाली पर जूलता हुआ गुशला बनाता है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं और इस पक्षी का घुशला रात में जूगुनू की तरह चमकते हुए दिखते हैं अक्सर आपने जवाला मुखी से लाल रंग का लावा निकलते देखे होंगे लेकिन इंडोनेसिया में यह एक कैसा जूखाला मुखी है जिसका लावा लाल नहीं बलकि निला निकलता हुआ दिखाई देता है इसके निला रंग सल्फिवरिक गैस के करन होता है इंडोनेसिया के जावा द्रिप के कावा नाम का ज्वाला मोखी है गैज अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करके एक सस्क्राइब जरू कर देजिएगा चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में